हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल agriunique पर। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे agronomy के इकाई पाँच के बारे में। जो भी स्टूडेंट्स चैनल पर पहली बार आए हैं वो चैनल को विजिट करके पुराने वीडियोस देख लेंगे और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा, जिससे आप लोगों के पास नए-नए वीडियोस के नोटिफिकेशन पहुंचते रहें। और पिछले वीडियो में हमने इकाई पाँच में बात किया था जलवायु और मौसम, वायुमंडल और वातावरण की संरचना के बारे में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे इकाई पाँच के वायुमंडलीय प्रमुख गैसों की संरचना क्या है। तो इसमें हम देखेंगे पहला पॉइंट जो आपका है नाइट्रोजन। नाइट्रोजन अठहत्तर दशमलव जीरो आठ प्रतिशत पाया जाता है वायुमंडल में और ऑक्सीजन की प्रतिशत मात्रा होती है बीस दशमलव नौ पाँच, जिसे हम कभी-कभी इक्कीस परसेंट के नाम से कह देते हैं। नेक्स्ट है आर्गन। आर्गन की मात्रा जीरो दशमलव नौ तीन प्रतिशत होती है वायुमंडल में। यह आर पी एस सी के ए ए ओ दो हज़ार नौ में पूछा गया था प्रश्न। कार्बन डाइऑक्साइड से प्रश्न बनते हैं आपके। सी ओ टू कितना पाया जाता है वायुमंडल में, तो जीरो दशमलव जीरो तीन यानी दी तीन सौ से तीन सौ साठ P P M part per million पाया जाता है। नियॉन जो है जीरो दशमलव जीरो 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 एक आठ प्रतिशत पाया जाता है। नेक्स्ट की चर्चा करेंगे हम। नेक्स्ट है मृदा की वायु में गैसों की संरचना। वो था वायुमंडल में, तो अब मृदा में हम देखेंगे तो इसमें पहला पॉइंट दिया है मृदा वायु में नाइट्रोजन प्रतिशत वायुमंडल की नाइट्रोजन के लगभग ही समान होती है। सेकंड पॉइंट है जबकि वायुमंडल की तुलना में ऑक्सीजन का स्तर थोड़ा कम होता है। नाइट्रोजन लगभग समान होती है लेकिन ऑक्सीजन क्या होता है, थोड़ा कम होता है। लेकिन अगला पॉइंट है वातावरण की तुलना में सी ओ टू का स्तर लगभग आठ से दस गुना बढ़ जाता है, अधिक होता है। जैसे सी ओ टू यहाँ पर कितना पाया जा रहा था, जीरो दशमलव जीरो तीन प्रतिशत पाया जा रहा था वायुमंडल में, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं पच्चीस से यानी दो दशमलव जीरो दशमलव दो पाँच से लेकर के जीरो दशमलव तीन प्रतिशत तक पाया जाता है। यहाँ पर गलत लिखा हुआ है, तीन प्रतिशत डायरेक्ट कर दिया है, तो यहाँ पे होगा जीरो दशमलव तीन प्रतिशत। ये होता है आपकी मृदा की वायु में गैसों की संरचना। नेक्स्ट है आपका सौर स्थिरांक, सोलर कांस्टेंट, इसमें है पहला पॉइंट, वातावरण की बाहरी सीमा पर एक वर्ष एक वर्ग सेंटीमीटर के सतह क्षेत्र पर एक मिनट में गिरने वाली ऊर्जा को सौर स्थिरांक के रूप में परिभाषित किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है, सौर स्थिरांक का मान एक दशमलव नौ चार कैलोरी प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर प्रति मिनट या एसआई इकाई में तेरह सौ तिरपन वाट प्रति मीटर स्क्वायर है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका, सौर विकिरण को विद्युत चुंबकीय तरंगों या कणों के रूप में प्राप्त किया जाता है, जिसे क्वांटा या फोटॉन कहा जाता है। नेक्स्ट आपका दिया हुआ टॉपिक पी ए आर, प्रकाश संश्लेषक सक्रिय विकिरण। इसका पहला पॉइंट देख लेंगे तो पहला पॉइंट है आपका, हरे पत्तों में प्रकाश संश्लेषण के दौरान तरंग दैर्ध्य में सौर ऊर्जा का उपयोग जीरो दशमलव चार से जीरो दशमलव सात यू एम तक या विकिरण चार सौ से सात सौ एन एम तक तरंग दैर्ध्य की प्रकाश संश्लेषण के लिए सबसे अधिक सक्रिय होती है। ये आपका मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, इसे आप नोट डाउन कर सक, कर लीजिएगा। यहाँ से कई बार क्वेश्चन जो है बना हुआ है परीक्षा में। जो प्रकाश संश्लेषक क्रिया विकिरण कहलाती है, ये जीरो दशमलव चार से जीरो दशमलव सात यू एम या फिर चार सौ से सात सौ एन एम नैनोमीटर तक होता है। क्या तरंग दैर्ध्य प्रकाश संश्लेषण के लिए सबसे अधिक सक्रिय होता है। नेक्स्ट पॉइंट दिया है पी ए आर या फोटॉन को क्वांटम सेंसर द्वारा मापा जाता है। और नेक्स्ट पॉइंट है आपका पी ए आर की यूनिट आइंस्टीन या वाट मीटर स्क्वायर भी है। यहाँ से तो क्वेश्चन नहीं बना है, लेकिन इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट दिया है लक्स। लक्स यह सौर विकिरण की तीव्रता को मापने वाली पुरानी इकाई थी। नेक्स्ट पॉइंट है संकीर्ण तरंग बैंड में स्पेक्ट्रोमीटर द्वारा सौर विकिरण मापा जाता है। तो सौर विकिरण को किससे मापते हैं? तो स्पेक्ट्रोमीटर द्वारा मापते हैं। नेक्स्ट है गिरावट दर, लैप्स रेट क्या है? ऊंचाई के साथ तापमान में कमी आती है, जिसे तापमान गिरावट दर में व्यक्त किया जाता है। आमतौर पर तापमान में गिरावट की दर छः दशमलव जीरो डिग्री सेल्सियस, छः दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस, सॉरी साढ़े छः डिग्री सेल्सियस प्रति किलोमीटर है। तो यहाँ से भी आपका क्वेश्चन गिरावट दर का बना हुआ है।
कि तापमान गिरावट कितनी होती है अगर आप ऊंचाई की तरफ जाते हैं तो साढ़े छः डिग्री सेल्सियस तापमान प्रति किलोमीटर पर जाने पर आपका कम होता जाता है। नेक्स्ट पॉइंट दिया है, नेक्स्ट टॉपिक है आपका एडियाबेटिक चूक दर, एडियाबेटिक लैप्स रेट। यह है पहला पॉइंट, जिस दर पर हवा के बढ़ने या गिरने के बाद तापमान में बदलाव होता है उसे एडियाबेटिक लैप्स रेट कहते हैं। इसकी परिभाषा हो गई। सेकेंड पॉइंट दिया है, सूखी एडियाबेटिक चूक दर 10 डिग्री सेल्सियस प्रति किलोमीटर होती है। नेक्स्ट पॉइंट है, जिस स्थिति में तापमान में गिरावट के बजाय अचानक वृद्धि होती है उसे तापमान इन्वर्जन कहते हैं। नेक्स्ट टॉपिक हम देखेंगे एल्बेडो। एल्बेडो में क्या दिया है पहला पॉइंट, तो यह पृथ्वी की सतह पर सूर्य से आने वाली एवं परावर्तित होकर लौटकर वापस वातावरण में जाने वाली विकिरणों के बीच का अनुपात है। ये इसे हम क्या कहते हैं, एल्बेडो कहते हैं। किसी सतह द्वारा परावर्तित सौर विकिरण को एल्बेडो के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, यह प्रतिशत में व्यक्त किया जाता है। नेक्स्ट, फसल की सतह का एल्बिडो 23 से 30 प्रतिशत के बीच होता है। यहाँ से क्वेश्चन आपका बना हुआ है कि फसल का एल्बिडो कितना होता है, तो 23 से 30 प्रतिशत के बीच होता है। नेक्स्ट है, ताज़ा बर्फ का एल्बिडो सर्वाधिक 75 से पंचानवे प्रतिशत के बीच होता है। यहाँ से भी क्वेश्चन आपका बन सकता है, इंपॉर्टेंट है, इसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा या फिर याद रखिएगा। नेक्स्ट टॉपिक दिया हुआ है चक्रवात, साइक्लोन। साइक्लोन में पहला पॉइंट है, चक्रवात एक लगभग गोलाकार कम दबाव का क्षेत्र होता है जिसका व्यास 100 से 1000 मील और हवा की गति केंद्र की ओर होती है। नेक्स्ट पॉइंट है, वायुमंडलीय दबाव हमेशा इस क्षेत्र के केंद्र में सबसे कम होता है और तेजी से बाहरी रूप से बढ़ता है, जैसे तूफान, टाइफून, हरिकेन्स आदि चक्रवात के नाम हैं। नेक्स्ट है आपका जलवायु, क्लाइमेट। इसमें हम देखेंगे, इसमें है जलवायु एक सामान्यकृत मौसम या किसी दिए गए क्षेत्र में तुलनात्मक रूप से लंबी अवधि के दौरान मौसम की अवस्था का योग है। यहाँ से भी आपका क्वेश्चन बन सकता है। अभी तक ये बना नहीं है, मौसम पूछा गया है, मौसम किसे कहते हैं, लेकिन जलवायु जो है अभी नहीं पूछा गया है जहाँ तक हमारी जानकारी है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका टॉपिक आपका जलवायु का वर्गीकरण। जलवायु का वर्गीकरण इसे, इसे किसने किया था, तो डी कंडोले ने 1900 में किया था। पहला पॉइंट है आपका। दूसरा पॉइंट में दिया है, यह वनस्पति के आधार पर जलवायु के वर्गीकरण का प्रयास करने वाला पहला व्यक्ति था। सेकंड है कोपेन।
कोपेन ने क्या किया था? तो इसमें पॉइंट है, इन्होंने मौसम के तत्वों जैसे तापमान, वर्षा के आधार पर दुनिया की जलवायु को पांच समूहों में विभाजित किया। और नेक्स्ट क्या है? ट्रोल। पांच समूह में जो विभाजित किया उसे हम देख लेते हैं। तो कौन कौन से हैं? तो इसमें ट्रॉपिकल फॉरेस्ट, ड्राई क्लाइमेट, दूसरा, तीसरा है वार्म टेम्परेचर रेनी क्लाइमेट, और चौथा आपका है cool forest climate, and last and fifth है आपका पोलर क्लाइमेट। पांच समूहों में विभाजित किया इन्होंने। किसे विभाजित किया? तो जलवायु को विभाजित किया। नेक्स्ट ट्रोल, एक वैज्ञानिक ट्रोल ने क्या किया? यह वर्गीकरण उष्ण कटिबंधीय अफ्रीका और दक्षिणी अमेरिका के वनस्पति क्षेत्रों की व्याख्या करने के लिए संतोषजनक पाया गया। अगला पॉइंट है, यह वर्गीकरण कृषि उद्देश्य के लिए उपयुक्त है, जो ट्रोल ने किया था। नेक्स्ट पॉइंट है, इक्रिसैट हैदराबाद ने भारत में अर्ध शुष्क कटिबंधियों को वर्गीकृत करने के लिए इस पद्धति को अपनाया था। किसका वर्गीकरण? ट्रोल के वर्गीकरण को। थार्नवेट, थार्नवेट क्या है? तो थार्नवेट में पहला पॉइंट दिया है पीई सूचकांक, टीई एवं वर्षा के सीजन वितरण के आधार पर किया गया है। तो पी इंडेक्स बराबर पी अपान ई गुणे सौ, जहाँ पर क्या दिया है? पी बराबर प्रभावी वर्षा, पी बराबर वार्षिक वर्षा और ई बराबर वार्षिक वाष्पीकरण। ये आपका पीई यानी प्रभावी वर्षा कितनी हुई है, इसको नापने के सूत्र जो है पी अपान ई गुणे हंड्रेड है। नेक्स्ट की चर्चा करेंगे नमी की कमी सूचकांक टॉपिक के बारे में। इसमें पहला पॉइंट है A I C R P on dry land I C A R द्वारा ने एम डी आई पर आधारित वर्गीकरण को अपनाया, इसके लिए नमी की कमी सूचकांक के लिए। नेक्स्ट पॉइंट है तो एम डी आई बराबर P minus P E T upon P E T गुणे सौ। यह आर पी एस सी के ए सी एफ एग्जाम में 2021 में पूछा गया है। आर पी एस सी और ए सी एफ के एग्जाम में 2021 में पूछा भी गया है, तो ये आपका मोस्ट इम्पॉर्टेंट के रूप में रहेगा।
नेक्स्ट है आपका जलवायु एमडीआई मान के प्रकार। तो उप आर्द्र कैसा होता है? जीरो से तैंतीस दशमलव तीन प्रतिशत तक। अर्धशुष्क की बात करें तो माइनस तैंतीस दशमलव तीन से छाछठ दशमलव छः छः तक अर्धशुष्क होता है। शुष्क या एरिड यह क्या होता है? जी छाछठ दशमलव छः से कम अगर है तो वह शुष्क होता है। नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे तो आर्द्रता। आर्द्रता के बारे में हम चर्चा कर लेते हैं। तो आर्द्रता का अर्थ वायुमंडल में जल वाष्प की उपस्थिति मात्रा होती है। जल वाष्प में जितनी मात्रा जल वाष्प की होती है उसे ही हम क्या कहते हैं? आर्द्रता कहते हैं। यानी जो आपकी वायु बहती है, वायु में कितनी नमी है, या फिर पूरे वायुमंडल में क्या होता है, वायु ही तो होती है, उस वायु में जितनी भी नमी होगी उसे हम आर्द्रता कहते हैं। जैसे आपके बरसात के समय में अधिक होती है, ठंडी में भी ठीक ठाक होती है, लेकिन गर्मी में क्या होती है, एकदम शुष्क हो जाती है। नेक्स्ट है सापेक्षिक आर्द्रता। सापेक्षिक आर्द्रता कैसे नापा जाता है? तो इसका एक सूत्र है, सूत्र की चर्चा हम कर लेंगे। तो सूत्र है सापेक्षिक आर्द्रता बराबर हवा में मौजूद जलवाष्प अपान संतृप्ति के लिए आवश्यक जलवाष्प गुणे सौ। यह आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट में रहेगा, ये कई बार परीक्षा में पूछा भी गया है। नेक्स्ट है सापेक्ष आर्द्रता को प्रतिशत में व्यक्त किया गया है। यह ज्ञात करने में सबसे सरल एवं ज़्यादातर कृषि के लिए उपयोगी है। नेक्स्ट है आपका पूर्ण आर्द्रता, एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी क्या है? तो पूर्ण आर्द्रता की इकाई ग्राम प्रति मीटर क्यूब है। नेक्स्ट पॉइंट है विशिष्ट आर्द्रता। विशिष्ट आर्द्रता की इकाई है ग्राम प्रति किलोग्राम। नेक्स्ट टॉपिक है आपका वर्षा के रूप, टाइप्स ऑफ प्रेसिपिटेशन। तो सबसे पहले देख लेते हैं वर्षा क्या है। तो वर्षा की बूंदों का आकार जो होता है वह क्या होता है, जीरो दशमलव पाँच से छः मिलीमीटर तक होता है, यानी जीरो दशमलव पाँच मिलीमीटर से कम नहीं होता है, अधिक ही होता है। तो यह भी आपका मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन के रूप में है, यह कई बार परीक्षाओं में प्रश्न बना हुआ है। बूंदाबांदी, नेक्स्ट पॉइंट है बूंदाबांदी ड्रिजल। इसमें बूंदों का आकार कितना होता है, जीरो दशमलव दो से जीरो दशमलव पाँच मिलीमीटर तक रहता है। यह भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यह आरपीएससी के एओ 2016 में भी पूछा गया है। नेक्स्ट है आपका हिमपात, स्नोफॉल क्या है? तो हल्के बर्फ के टुकड़े जो ऊर्ध्वपातन की क्रिया से उत्पन्न होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है ओस। यह भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पीजीटी टीजीटी परीक्षाओं में भी पूछा गया है और अन्य परीक्षाओं में भी प्रश्न बना हुआ है। तो ओस किसे कहेंगे? ठंडी सतह पर छोटी बूंदों में घनीभूत नमी को हम ओस कहते हैं। नेक्स्ट है आपका पाला, कम तापमान के कारण बर्फ का पंख के रूप में मृदा या वनस्पति की सतह पर जमा होना फ्रॉस्ट कहलाता है। नेक्स्ट पॉइंट है कोहरा, फॉग, अलग प्रकार का एक पतला बादल बनना फॉग कहलाता है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका धुंध या तुषार, एक बहुत महीन 50 से लगभग 150 माइक्रोन की बूंदों से बनता है, जिसे हम धुंध या तुषार के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है आपका वाष्प या वेपर। इसमें है वायुमंडल में जल का गैसीय रूप में बनना वाष्प कहलाता है। यह कुल वैश्विक जल का लगभग जीरो दशमलव जीरो जीरो एक प्रतिशत होता है। नेक्स्ट पॉइंट है टॉपिक आपका टेम्परेचर या तापमान। यह मौसम का सबसे महत्वपूर्ण तत्व है, इसकी चर्चा हम कर लेते हैं। तो तापमान का मापन किससे किया जाता है? तो तापमान को मापने की सबसे महत्वपूर्ण इकाई जो होती है एसआई में, यह इकाई डिग्री सेल्सियस होती है। डिग्री सेल्सियस में मापा जाता है। और सेल्सियस क्या होता है तो इसकी चर्चा हम कर लेंगे। सेल्सियस पैमाने पर पानी का पिघलना और क्वथनांक क्रमशः जीरो से सौ डिग्री सेल्सियस पर होता है। नेक्स्ट पॉइंट है फ़ारेनहाइट स्केल से सेल्सियस में बदलने का जो सूत्र है वो सी बराबर एफ माइनस बत्तीस अपान गुणे पाँच अपान नौ होता है। चलेंगे फ़ारेनहाइट की तरफ। तो फ़ारेनहाइट है आपका, इसमें दिया हुआ है पहला पॉइंट फ़ारेनहाइट स्केल में पानी का गलनांक, ये आपका मोस्ट इम्पॉर्टेंट रहेगा। इसका जो सूत्र है यहाँ से कई बार पूछा गया है इसका सूत्र क्या होता है, फ़ारेनहाइट स्केल से सेल्सियस में बदलने का सूत्र। नेक्स्ट पॉइंट है आपका फ़ारेनहाइट स्केल में पानी का गलनांक और क्वथनांक क्रमशः बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट और 212 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। इसमें अगला पॉइंट दिया है सेल्सियस स्केल से फ़ारेनहाइट में बदलने का सूत्र। तो यह सूत्र होता है एफ बराबर सी ब्रैकेट में नौ अपान पाँच ब्रैकेट क्लोज प्लस बत्तीस। यह भी आप याद रखिएगा, यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है। नेक्स्ट है आपका केल्विन। केल्विन जो इकाई होती है तो इसके बारे में चर्चा करेंगे। पहला पॉइंट है पूर्ण तापमान केल्विन इकाइयों में मापा जाता है, एब्सोल्यूट तापमान जो होते हैं टेम्परेचर। नेक्स्ट पॉइंट है जब पदार्थों के अणुओं में कोई गतिविधि नहीं होती है तो इसे जीरो डिग्री केल्विन कहा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है केल्विन पैमाने में पानी का गलनांक बिंदु दो सौ तिहत्तर डिग्री केल्विन और क्वथनांक बिंदु तीन सौ तिहत्तर डिग्री केल्विन होता है। यहाँ से भी क्वेश्चन आपका बना हुआ है, ये आप याद रखिएगा, इस, इसका सूत्र भी पूछा गया है। जीरो डिग्री, डिग्री केल्विन बराबर डिग्री सेल्सियस प्लस दो सौ तिहत्तर।
नेक्स्ट है आपका सस्य वैधशाला एग्रोमेट ऑब्जर्वेटरी के उपकरण, इसकी चर्चा कर लेंगे। तो इसमें पहला पॉइंट है अधिकतम एवं न्यूनतम थर्मामीटर। नेक्स्ट पॉइंट है गीला एवं शुष्क बल्ब थर्मामीटर स्टेवेंसन स्क्रीन में लगे रहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है मृदा तापमापी। ये सब आपके सस्य वैधशाला के उपकरण हैं। नेक्स्ट उपकरण है आपका थर्मोग्राफ। नेक्स्ट है हाइग्रोग्राफ। नेक्स्ट वायु दिक सूचक यंत्र विंड वेन। नेक्स्ट पॉइंट है रॉबिन्सन कप एनीमोमीटर। नेक्स्ट है साधारण वर्षामापी, यू एस डब्ल्यू बी खुला बाष्पीकरण पात्र। नेक्स्ट और लास्ट है कैम्बेल स्टॉक सनशाइन रिकॉर्डर। ये सब आपके क्या थे, उपकरण थे। किसके उपकरण थे? सस्य वैधशाला के उपकरण थे। इसकी चर्चा हमने कर लिया। तो आगे चलते हैं, अधिकतम थर्मामीटर क्या होता है। इसमें है इसका उपयोग दिन के दौरान प्राप्त अधिकतम तापमान को मापने के लिए किया जाता है। इसमें खोखली कांच की नली पारा से भरी होती है। नेक्स्ट आपका न्यूनतम थर्मामीटर क्या होता है, तो इसका उपयोग सबसे कम तापमान को मापने के लिए किया जाता है। इसमें बल्ब में अल्कोहल के साथ एक ग्लास ट्यूब होता है। तो अधिकतम थर्मामीटर में क्या होता है, कांच की नली में पारा, और न्यूनतम थर्मामीटर में होता है अल्कोहल। बल्ब में अल्कोहल के साथ एक ग्लास ट्यूब भी होता है। नेक्स्ट है आपका मृदा थर्मामीटर। मृदा थर्मामीटर का क्या उपयोग है, तो यह पारा थर्मामीटर है जिसके अंतिम सिरे पर बेंड होता है, यह इसका प्रकार है। नेक्स्ट है थर्मोकपल्स। इनका उपयोग मिट्टी के तापमान को मापने के लिए किया जाता है और ये दो प्रकार के होते हैं, जैसे थर्मो इलेक्ट्रिक और थर्मो रेसिस्टेंस। विभिन्न घटनाएँ, विभिन्न घटनाएँ क्या क्या होती हैं, तो इसमें पहला है आपका कंटूर। कंटूर दिया हुआ है। कंटूर क्या होता है, समान ऊंचाई को जोड़ने वाली काल्पनिक रेखाओं को हम कंटूर कहते हैं। यहाँ से क्वेश्चन कई बार परीक्षा में बना हुआ है, इसे आप जरूर नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट है आइसोप्लेथ्स। क्या होती है, किसी भी घटना के समान मूल्यों को जोड़ने वाली काल्पनिक रेखाओं को आइसोप्लेथ्स कहते हैं। नेक्स्ट है आइसोबार। समान वायुमंडलीय दबाव के बिंदुओं को जोड़ने वाली काल्पनिक रेखाएँ आइसोबार कहलाती हैं। यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है, यह भी आप नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट है आइसोहार्ट्स। आइसोहार्ट्स जो होती है वर्षा की समान मात्रा को जोड़ने वाले बिंदुओं की काल्पनिक रेखाएँ होती हैं।
नेक्स्ट है आइसोबाथ। यह समान जल तालिका की ऊंचाई के बिंदुओं को जोड़ने वाली काल्पनिक रेखाएं होती हैं। सारी की सारी जो काल्पनिक रेखाएं होती हैं यहाँ पर दिया हुआ है, आप यहाँ से ध्यान से इसे पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट है आपका आइसोहेल्स। आइसोहेल्स जो होता है बराबर धूप के घंटों को जोड़ने वाली रेखाएं होती हैं। नेक्स्ट पॉइंट है आइसोहेलाइन। आइसोहेलाइन जो होती है समान लवणता के बिंदुओं को जोड़ने वाली काल्पनिक रेखाएं होती हैं। नेक्स्ट पॉइंट दिया है आइसोफेन। यह समान मौसमी घटना के बिंदुओं को जोड़ने वाली काल्पनिक रेखा होती है। नेक्स्ट की चर्चा करेंगे तो आइसोथर्म दिया है। आइसोथर्म में क्या है, समान तापमान के बिंदुओं को जोड़ने वाली रेखाओं को आइसोथर्म के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट है आइसोटॉप। यह तत्व में तत्व जिनमें समान संख्या में प्रोटॉन होते हैं परंतु न्यूट्रॉनों की संख्या अलग-अलग होती है, इसे हम आइसोटॉप के रूप में जानते हैं। यह कई बार कई परीक्षाओं में प्रश्न बना हुआ है, इसे आप नोट डाउन कर सकते हैं, लेकिन किसी परीक्षाओं में कुछ कम ही पूछे जाते हैं, फिर भी आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा क्योंकि यह I A R I P H D 2019 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। नेक्स्ट है आपका आइसोप्लूवियल। आइसोप्लूवियल जो होता है वह वर्षा की समान गहराई से जुड़ने वाली काल्पनिक रेखाओं को आइसोप्लूवियल के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट है आइसोटेक। यह समान पवन वेगों के बिंदुओं को जोड़ने वाली काल्पनिक रेखाएं होती हैं। नेक्स्ट पॉइंट है आइसोस्टेर। तो यह निरंतर नमी के बिंदुओं को जोड़ने वाली रेखाएं होती हैं। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं तो आइसोडेमिक दिया हुआ है। आइसोडेमिक जो होती है समान बीमारी की प्रचंडता को दर्शाने वाली बिंदुओं को जोड़ने वाली काल्पनिक रेखाएं होती हैं। नेक्स्ट पॉइंट है और लास्ट है आपका आइसोक्लाइन। आइसोक्लाइन जो होती है सभी आउटपुट के लिए इनपुट की कम से कम लागत संयोजनाओं को जोड़ने वाले वक्र हैं। ये था आपके विभिन्न प्रकार के जो समान रेखाओं को जोड़ती हुई है। नेक्स्ट है आपका उपकरण और उनका उपयोग। यहाँ से आप ज़रूर याद रखिएगा क्योंकि यहाँ से जो है बहुत बार परीक्षाओं में प्रश्न बनते हैं। तो इसमें पहला दिया हुआ उपकरण अल्टीमीटर, इससे जो मापा जाता है ऊंचाई मापा जाता है, इसका संबंध ऊंचाई से है। यहाँ से क्वेश्चन बना हुआ है, जितने अंडरलाइन करते चलेंगे आप नोट डाउन कर लीजिएगा क्योंकि वह किसी न किसी परीक्षा में प्रश्न बना हुआ है। नेक्स्ट है एनारॉइड बैरोमीटर, यह भी वायुमंडलीय दबाव से संबंध रखता है, वायुमंडलीय दबाव को मापता है। नेक्स्ट है एनीमोमीटर, यह वायु गति को मापता है।
और नेक्स्ट है ब्यूफोर्ट स्केल, यह समुद्र में वायु बल को मापता है। नेक्स्ट आपका दिया हुआ है क्रिस्कोग्राफ। क्रिस्कोग्राफ जो होता है यह पौधे की वृद्धि को मापता है। नेक्स्ट है डायनामोमीटर, यह यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। नेक्स्ट है कैम्बेल स्टोक्स सनशाइन रिकॉर्डर, यह सूर्य की चमक की अवधि घंटों में रिकॉर्ड करता है। नेक्स्ट है ईसीजी, तो हृदय की हलचल को यह मापता है, यह भी आपका क्वेश्चन बना हुआ है। नेक्स्ट है विंड वेन, यह मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा, यह वायु की गति को, वायु की दिशा को मापता है, वायु की गति को नहीं मापता। वायु की गति आप मापती है एनीमोमीटर। नेक्स्ट है टेंसियोमीटर, यहाँ से भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यह बना, बना हुआ क्वेश्चन है। तो टेंसियोमीटर से मापा जाता है मृदा नमी तनाव। नेक्स्ट है गैल्वेनोमीटर, तो इलेक्ट्रिक करंट मापा जाता है गैल्वेनोमीटर से। नेक्स्ट है पोरोमीटर, तो यह रंध्र के व्यवहार को मापता है। जितने भी अंडरलाइंड हैं सब के सब किसी न किसी परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। नेक्स्ट है हाइड्रोमीटर। हाइड्रोमीटर क्या करता है? द्रव्य के सापेक्ष घनत्व को मापता है। द्रव्य यहाँ गलत लिखा है, द्रव्य के सापेक्ष घनत्व को मापता है हाइड्रोमीटर। तो यहाँ से भी आपका क्वेश्चन बना हुआ है, इसे आप नोट डाउन कर सकते हैं। आर्द्रता मापी या साइक्रोमीटर से सापेक्षिक आर्द्रता को मापा जाता है। लैक्टोमीटर दूध का घनत्व और दूध की शुद्धता को मापता है। नेक्स्ट है लाइसीमीटर, तो यह वाष्पोत्सर्जन व जल की लीचिंग द्वारा हानि को मापता है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका मैनोमीटर, जड़ का दबाव मापता है। सारे के सारे जो है आपके जितने उपकरण हैं सभी से प्रश्न बना हुआ है, ये आप जो है याद जरूर रखिएगा। नेक्स्ट है प्लानोमीटर। प्लानीमीटर जो होता है अनियमित आकृति का क्षेत्र को मापता है। पायरहेलियोमीटर जो होता है सीधे सौर विकिरण की मात्रा का माप लेता है। नेक्स्ट है पायरोनोमीटर, तो यह कुल सौर विकिरण की माप को मापता है, तो यह भी आपका क्वेश्चन बना हुआ है। नेक्स्ट है पिक्नोमीटर, मिट्टी का विशिष्ट गुरुत्व को मापता है पिक्नोमीटर। नेक्स्ट है पीजोमीटर, यहाँ से भी क्वेश्चन आपका बना हुआ है, तो पानी के तल की गहराई को पीजोमीटर। नेक्स्ट है पोटोमीटर, यह उत्सर्जन को मापता है, यह भी आपका क्वेश्चन बना हुआ है, यहाँ से आप नोट डाउन कर लीजिएगा। ये थे आपके उपकरण जो किससे किससे संबंधित थे, कौन कौन को मापा जाता था, किससे क्या मापा जाता है, तो ये उपकरण आपने चर्चा कर लिया है। चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। तो नेक्स्ट है आपका सिंचाई परियोजनाओं का वर्गीकरण, इसकी चर्चा हम कर लेंगे। सिंचाई परियोजना कौन कौन सी है, तो प्रमुख अगर आपकी सिंचाई परियोजना है तो यह दस हज़ार हेक्टेयर क्षेत्रफल से अधिक के लिए बनाई जाती है और लागत जो आती है वह पचास करोड़ के आसपास आती है।
यह भी आपका मोस्ट इम्पॉर्टेंट रहेगा, यहाँ से कई बार परीक्षा में प्रश्न बने हुए हैं, आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट है मध्यम, यह 2000 से 10000 हेक्टेयर क्षेत्रफल के लिए बनाया जाता है और 25 लाख से 5 करोड़ का जो है इसमें कीमत लगती है, इसके बनाने का खर्च आता है। नेक्स्ट है लघु, लघु जो होता है 2000 से कम हेक्टेयर क्षेत्रफल के लिए बनाया जाता है और 25 लाख तक की लागत आती है। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को धन्यवाद।